हेलो बच्चों, कैसे हैं आप सारे? और जैसे कि मैंने पिछली क्लास के अंदर आपका टॉपिक स्टार्ट करा था P&L Appropriation account, और P&L Appropriation account का मैंने आपको सारी चीज़ें समझाई थी कि P&L Appropriation account किस तरीके से बनता है, कैसा उसका फॉर्मेट होता है, और भी जो उसके बेसिक चीज़ें थी मैंने वो सारी चीज़ें आपके साथ डिस्कस करी थी। आज की क्लास में हमने बेसिकली सारा Numerical करना है P&L Appropriation account के ऊपर। तो अगर आपने पिछली वीडियो नहीं देखी तो मैं लिंक डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, आप जाकर पहले पिछली वीडियो देखें, तब आपको आज के सारे Numerical अच्छे से समझ में आएंगे। Numerical करने से पहले मैं थोड़ा सा पिछली क्लास को आपको, अ, रिवाइज़ करवा दूं। मैंने पिछली क्लास के अंदर आपको फॉर्मेट समझाया था P&L Appropriation का, जिसमें क्रेडिट साइड में नेट प्रॉफिट होता है और वो बिफोर एप्रोप्रिएशन होता है, उसके बाद इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग आता है क्रेडिट साइड में, और डेबिट साइड में सारे खर्चे आते हैं, जिसमें interest on capital, salary, commission, reserve और नेट डिविजिबल प्रॉफिट। अगर इस साइड बैलेंसिंग फिगर आता है तो नेट डिविजिबल लॉस आता है। ठीक है, तो ये सारी चीज़ें बताई थी। आइए अब हम क्वेश्चन स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन नंबर 16 देखते हैं। सबसे पहले क्वेश्चन नंबर 16 में क्या कहता है कि Prem and Manoj are the partner in the firm sharing profit ratio three ratio two. कह रहा है कि एक है प्रेम और दूसरा है मनोज, किस रेशो में शेयर करते हैं? Three ratio two. The partnership deed provide that the Prem was to be paid a salary 2500 per month. Prem को क्या मिलती है? सैलरी मिलती है। Salary to Prem 2500 per month, यानी कि पूरे साल की मिलेगी, तो इंटू में 12, क्योंकि अकाउंट्स पूरे साल के बनते हैं। And Manoj get a commission of rupees 10,000 per year, और मनोज को क्या मिलेगी? Manoj commission 10,000 per year. Interest on capital is to be allowed 5% per annum. कह रहा है कि आईओसी दिया हुआ है क्वेश्चन में, 5% पर एनम दिया हुआ है। ठीक है बच्चों, आगे चलते हैं। Interest on drawing was to be a charge 6% per annum, और इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग दे रखा है हमारे को 6% per annum. Interest on Prem drawing, uh, 1250 and Manoj drawing were four hun-, uh, 425। अब इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग उसने हमें निकाल के दिया हुआ है, इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग उसने हमें निकाल के दिया हुआ है, तो आईओडी उसने निकाल के दिया हुआ है प्रेम का, मनोज का। प्रेम का दिया हुआ है 1250, इसका दिया है 425। Interest on capital of the partner 10,000 and 7500। तो इंटरेस्ट ऑन कैपिटल यानी कि आईओसी, ये भी हमारे को निकाल के उसने दिया हुआ है 10,000 और 7500। The firm net profit for the year ended 31 March 2020 is 90,575। और क्वेश्चन के अंदर हमारे को नेट प्रॉफिट भी मिल गया।
कितना मिल गया? Ninety thousand five hundred seventy five. Prepare profit and loss appropriation account of the firm. तो मैंने क्या करा, क्वेश्चन में जितनी भी इंफॉर्मेशन है मैंने उसको नोट कर लिया। अब देन मैं उस क्वेश्चन को सोल्व करता हूँ। ठीक है बच्चों, आइए देखते हैं। चलिए बच्चों, मैंने फॉर्मेट बना दिया आपके लिए जल्दी जल्दी, और फॉर्मेट के अकॉर्डिंग हमने जो फॉर्मेट पढ़ा था उसके अकॉर्डिंग जो जो चीज़ें हमें जहाँ जहाँ पर डालनी है P and L appropriation account में, वो सारी हम चीज़ें लिखते हैं। सबसे पहले क्रेडिट साइड में यहाँ पर क्या आता था, नेट प्रॉफिट। तो देखो नेट प्रॉफिट हमने लिखा था, ये रहा मेरा नेट प्रॉफिट, क्वेश्चन के अंदर दिया हुआ है बाय नेट प्रॉफिट कितना दिया हुआ है, ninety thousand five hundred seventy five, ninety thousand five hundred seventy five. उसके बाद फॉर्मेट में क्रेडिट साइड में था interest on drawing by interest on drawing. कितने पार्टनर है, दो पार्टनर है। पार्टनर का नाम है प्रेम और मनोज, दो पार्टनर था। अब इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग का उसने हमें रेट भी दे रखा है और इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग निकाल के भी दे रखा है। तो बच्चों अगर इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग निकाल के उसने हमें दिया हुआ है तो हमें क्वेश्चन से बहस नहीं करनी कि भाई हमारे को इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग का रेट भी दिया हुआ है और फिर उसके बाद निकाल के भी दिया है तो उसका क्या करना है। इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग का जो रेट है फिर उसको इग्नोर करना है। हमें अगर उसने कैलकुलेशन करके दे रखी है तो बहुत अच्छी बात है, हमें उसी चीज़ को यहाँ पर लिखना है। बारह सौ पचास और चार सौ पच्चीस, अगर इसका सम करें तो सम आ जाएगा आपका सिक्सटीन सेवेंटी फाइव। ठीक है बच्चों, इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग। आइए डेबिट साइड में देखते हैं, डेबिट साइड के लिए क्या क्या दिया हुआ है। इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग हमने लिख दिया है तो मैं टिक कर देता हूँ। सबसे पहले आता था interest on capital, to interest on capital. कितने पार्टनर थे, तो दो, प्रेम और मनोज, दो पार्टनर थे। अच्छा, इंटरेस्ट ऑन कैपिटल कैसे निकालते थे, रेट दिया हुआ है और जो हमें कैपिटल दिया होता था उसके ऊपर निकाल देते थे, लेकिन इस क्वेश्चन में कैपिटल नहीं दिया, इंटरेस्ट ऑन कैपिटल उसने निकाल के दिया है, तो बहुत अच्छी बात है, निकाल के दिया तो सीधा यही लिख दो। कितना कितना दिया हुआ है, टेन थाउजेंड और सेवेंटी फाइव हंड्रेड, ये आ गया आपका सेवनटीन थाउजेंड फाइव हंड्रेड। ठीक है, उसके बाद चेक करते हैं किसी पार्टनर को सैलरी, हाँ सैलरी मिल रही है प्रेम को, टू प्रेम सैलरी कितनी मिल रही थी भाई, प्रेम को सैलरी मिल रही थी ट्वेंटी फाइव हंड्रेड इंटू में ट्वेल्व।
ट्वेल्व, ये आ जाएगा तुम्हारा इंटू करके थर्टी थाउजेंड, ठीक है। उसके बाद किसी पार्टनर को कमीशन, यस मनोज को कमीशन मिल रही है टेन थाउजेंड की, टू मनोज कमीशन टेन थाउजेंड, ठीक है। जो जो क्वेश्चन के अंदर चीज़ें थी वो सारी चीज़ें मैंने दे दी, आईओसी दे दिया, आईओडी मैंने चार्ज कर लिया, नेट प्रॉफिट डाल दिया, सैलरी हो गया, कमीशन हो गया। अब मेरे को नेट डिविजिबल प्रॉफिट या फिर लॉस निकालना है। आइए नेट डिविजिबल या लॉस निकालते हैं। तो किधर का टोटल ज़्यादा आएगा, ज़रा देखने पे पता चल रहा है इस साइड का टोटल कैसा आ रहा है, ज़्यादा आ रहा है। तो टोटल कर लेते हैं एक बार, ninety thousand five seventy five plus sixteen seventy five, it is nine two two five zero, minus करते हैं, minus seventeen five hundred minus thirty thousand minus ten thousand, ये आ रहा है आपका टू नेट डिविजिबल प्रॉफिट, क्योंकि इनकम ज़्यादा थी खर्चे कम है, तो नेट डिविजिबल प्रॉफिट आ गया आपका थर्टी फोर सेवन फाइव ज़ीरो। इसे हमें बांटना है दो पार्टनर्स के अंदर, प्रेम मनोज। तो अब रेशो चेक कर लेते हैं, क्या रेशो है इनका, रेशो है थ्री रेशो टू, तो एग्रीड रेशो के अंदर इनका प्रॉफिट बढ़ जाएगा। Thirty four seven five zero into में three by five, thirty four seven five zero into में टू बाय फाइव, ठीक है। तो जो भी आएगा वो हम लिख देंगे, कितना कितना आ रहा है। ये आ रहा है इनका twenty eight five zero, twenty eight five zero, और दूसरे का आ रहा है thirty nine hundred, thirty nine hundred. थोड़ी सी स्पेस कम था बच्चों, ठीक है, तो आप लिख लेंगे कैलकुलेशन करके। तो ये क्वेश्चन हमने एक सोल्व करा P and L appropriation का। आइए इसी टाइप के हम कुछ और अच्छे क्वेश्चंस देखते हैं P and L appropriation के। चलो बच्चों, क्वेश्चन नंबर नाइनटीन हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, जल्दी से देखते हैं क्वेश्चन नंबर नाइनटीन के अंदर क्या कहता है। क्वेश्चन नंबर नाइनटीन में कहता है कि Bhanu and Pratap are partner sharing profit equally. कह रहे कि भानु है और एक पार्टनर है प्रताप, और दोनों किस रेशो में शेयर करते हैं, one ratio one. Their fix capital on first April two thousand nineteen. अब कैपिटल के साथ ना वर्ड इस्तेमाल कर रहा है फिक्स, तो हम समझ गए कि ये फिक्स कैपिटल मेथड का क्वेश्चन है। इसका मतलब हमें नाम के साथ करंट लगाना है, ठीक है। तो कैपिटल दे रखी है उनकी एट लाख और इसकी कैपिटल दे रखी है हमारे को ten lakh. They drawing during the year fifty thousand and one lakh, और ड्राइंग दे रखी है फिर क्वेश्चन के अंदर, ड्राइंग दे रखी है फिफ्टी थाउजेंड और वन लाख। ठीक है, आगे चलते हैं। Interest on capital is charge and allowed ten percent per annum. कह रहे कि इंटरेस्ट ऑन जो कैपिटल है, इंटरेस्ट की पे जो कैपिटल है वो हमें दस प्रतिशत देना है, तो आई ओ सी ये हमारे को देना है दस प्रतिशत। And the interest on drawing is to be a charge fifteen percent per annum. I O D ये हमारे को देना है fifteen percent. Net profit during the year, year ended thirty first March two thousand twenty one lakh twenty thousand. Question के अंदर हमारे को नेट प्रॉफिट भी दे रखा है एक लाख बीस हज़ार दे रखा है। Prepare profit and loss appropriation account, profit and loss appropriation account बनाना है। ठीक है, लेकिन क्वेश्चन को करने से पहले बच्चों एक थोड़ा छोटा सा नोट हम समझ लेते हैं। बच्चों जो कैपिटल दे रखी है उसकी हमारे को डेट भी दे रखा है। इसका मतलब क्या है कि जो फर्स्ट साल के पहले दिन जो कैपिटल थी उसके बाद वो पूरे साल इस्तेमाल हुई, तो इंटरेस्ट ऑन कैपिटल तो पूरे साल पे निकालना उसमें कोई डाउट वाली बात नहीं है। ठीक है, लेकिन इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग में हमें ये नहीं बताया कि ये जो ड्राइंग करी गई है वो साल के किस महीने में की गई है। तो अगर कभी भी हमारा Partnership Deed साइलेंट होता है इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग के टाइमिंग को लेकर, तो हम एक नोट लिख लेंगे। और नोट में क्या लिखना है, नोट में लिखना है अगर इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग का टाइम नहीं दिया, नहीं दिया तो हम टाइम सिक्स मंथ लेंगे। हालांकि इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग के ऊपर जो है पूरा एक टॉपिक भी आने वाला है, तो हम वहाँ पर भी अच्छे तरीके से डिस्कस करेंगे। लेकिन फ़िलहाल आपको यहाँ याद रखना है कि अगर Partnership Deed साइलेंट है इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग की टाइमिंग को लेकर कि ड्राइंग कब की गई है, भाई अगर मैंने चार महीने पहले पैसे निकाले हैं तो इंटरेस्ट भी चार महीने का लगेगा, छः महीने पहले निकाले हैं तो छः महीने का, अगर मैंने ड्राइंग पूरे साल इस्तेमाल करी है तो इंटरेस्ट भी पूरे साल का लगना चाहिए। लेकिन यहाँ पर ड्राइंग में कहीं पर भी डेट नहीं लिखी कि मैंने ड्राइंग कब करी है, तो ऐसी स्थिति में हम ड्राइंग छः महीने की मान लेते कि मैंने छः महीने पहले ड्राइंग करी थी इसलिए मुझे छः महीने का इंटरेस्ट लगेगा। ठीक है बच्चों, क्लियर होती है बात। चलिए आइए क्वेश्चन स्टार्ट करते हैं। चलिए बच्चों, मैंने फॉर्मेट बना दिया आपके लिए, आइए क्वेश्चन को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले क्वेश्चन के अंदर फॉर्मेट के अकॉर्डिंग जैसे मैंने बताया था नेट प्रॉफिट, तो लिखेंगे बाय नेट प्रॉफिट। कहाँ चेक करते हैं नेट प्रॉफिट, ये रहा नेट प्रॉफिट वन लाख ट्वेंटी थाउजेंड। उसके बाद क्या था, interest on drawing, by interest on ड्राइंग। तो दो पार्टनर थे, पहला पार्टनर कौन सा था? Bhanu, Bhanu current account. Bhanu current account क्यों लिखा मैंने? क्योंकि कैपिटल इनकी फिक्स दे रखी थी। आइए जरा देखते हैं भानु की ड्राइंग कितनी है। बच्चों भानु की ड्राइंग है पचास हज़ार, पचास हज़ार। इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग कितने परसेंट लगाना है चेक करेंगे। इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग लगाना है फिफ्टीन परसेंट, ठीक है, इनटू जब टाइम ना दिया हो इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग के रिगार्डिंग तो कितने मंथ लेते हैं? सिक्स मंथ। तो लिखने का तरीका क्या है? सिक्स बाय ट्वेल्व। ये मैंने कैलकुलेशन करी, किसके ड्राइंग की? भानु के ड्राइंग की मैंने कैलकुलेशन करी। जरा इंटू कर लेते हैं कितना कितना आ रहा है ये, फिफ्टी थाउजेंड इंटू में फिफ्टीन परसेंट इंटू में सिक्स बाय ट्वेल्व, ये आ रहा है थ्री सेवन फाइव ज़ीरो। मैंने डायरेक्ट अंदर लिख दिया, बाहर लिखने की जगह नहीं थी, थोड़ा स्पेस कम पड़ रहा है तो मैंने अंदर लिख दिया। उसके बाद कौन था? भानु के बाद प्रताप, प्रताप करंट अकाउंट। ये प्रताप की एक बार हम निकाल लेते हैं ड्राइंग। भाई ड्राइंग, इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग कितनी निकलेगी इसकी? ड्राइंग देखते हैं, एक लाख रुपए की ड्राइंग करता है, ड्राइंग का रेट है फिफ्टीन परसेंट इंटू में सिक्स बाय ट्वेल्व, इंटू कर लेते हैं एक बार इसको भी, ये आएगा आपका वन लाख इंटू में फिफ्टीन परसेंट इंटू में six by twelve, seventy five hundred. चलो बच्चों इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग की कैलकुलेशन कर ली, बहुत ही सिंपल है, कुछ नहीं करना। भानु और प्रताप दोनों की इंटरेस्ट रेट हमारे को मेंशन है, टाइम नहीं दिया तो सिक्स बाई ट्वेल्व लेना है और ड्राइंग हमारे को दिया हुआ है, तो हमने इसके हिसाब से कैलकुलेशन कर कर निकाल लिया। अगले नंबर पे है to interest on capital. Interest on capital में सबसे पहले भानु करंट अकाउंट, भानु के करंट अकाउंट, भानु की कैपिटल कितनी है चेक करते हैं, आठ लाख। ठीक है बच्चों, आठ लाख रुपए पे आईओसी का रेट है टेन परसेंट इंटू में टेन परसेंट, ये आ गया आपका अस्सी हज़ार। ठीक है, इसी तरीके से प्रताप पे निकालते हैं, प्रताप करंट अकाउंट दस लाख की कैपिटल इंटू में टेन परसेंट आई ओ सी, ये आ गया आपका एक लाख रुपए। इसके अलावा किसी पार्टनर को सैलरी नहीं है, किसी पार्टनर को कमीशन नहीं है, क्वेश्चन में कोई रिजर्व नहीं है, तो इसका मतलब फॉर्मेट का काम पूरा हो गया। आइए प्रॉफिट एंड लॉस की कैलकुलेशन कर लेते हैं।
प्रॉफिट एंड लॉस की कैलकुलेशन कर लेते हैं, देख लेते हैं कौन सा टोटल ज़्यादा आएगा। देखने पता चल रहा है एक बीस, थर्टी सेवन, फिफ्टी और सेवेंटी फाइव हंड्रेड, तो ये टोटल मुझे कम लग रहा है, ये टोटल ज़्यादा लग रहा है। इसका मतलब इस बार खर्चे ज़्यादा हो गए और इनकम कम है, तो नेट डिविजिबल लॉस आने वाला है। एक लाख अस्सी हज़ार बड़ा टोटल लग रहा है मुझे। एक लाख अस्सी हज़ार में से मैं ये सारे टोटल माइनस कर देता हूँ। एक लाख अस्सी हज़ार माइनस माइनस यार आपका forty eight seven five zero by net divisible loss. इसको हम ट्रांसफ़र करेंगे किस किस में, भानु और प्रताप में। तो लिखेंगे भानु करंट अकाउंट और प्रताप करंट अकाउंट। रेशो क्या था इनका, रेशो था एग्रीड रेशो वन रेशो वन, यानी कि इक्वल बांटना है दोनों में। तो forty eight seven five zero into में वन बाई टू और forty eight seven five zero into में वन बाई टू, तो इक्वल रेशो में हमें इसे डिस्ट्रीब्यूट कर देना है। यह आएगा आपका divide by two, twenty four three seven five, twenty four three seven five, twenty four three seven five. ठीक है बच्चों, तो एक हमने ऐसा क्वेश्चन करा जिसके अंदर हमारे को लॉस बियर करना पड़ा, फर्म को लॉस बियर करना पड़ा। ठीक है, इसी तरीके से कुछ और अच्छे क्वेश्चंस भी हम देखते हैं P&L Appropriation के। चलो बच्चों, next question P&L Appropriation का हम करने वाले हैं, क्वेश्चन नंबर 24। बहुत अच्छे क्वेश्चन है और क्वेश्चन के अंदर एक अच्छी नॉलेज भी आपको मिलेगी। तो क्वेश्चन को समझते हैं जरा। आशीष एंड आकाश, आशीष एंड आकाश दो पार्टनर हैं, शेयरिंग प्रॉफिट थ्री रेशो में टू, थ्री रेशो टू है उनका profit sharing ratio. Their capital account had the credit balance, कह रहा है कि उनके कैपिटल अकाउंट में ना इतना बैलेंस पड़ा हुआ है रिस्पेक्टिवली ऑन थर्टी फर्स्ट मार्च 2020, यानी साल के लास्ट में, साल के लास्ट में उनकी कैपिटल इतनी है। तो मुझे एक बात आप बताइए कि जो हम इंटरेस्ट ऑन कैपिटल निकालते हैं वो कभी भी क्लोजिंग कैपिटल पे नहीं निकालते, ओपनिंग कैपिटल पे निकालते हैं। और हमारे को दे क्या रखी है, क्लोजिंग कैपिटल। कोई बात नहीं, अगर क्लोजिंग कैपिटल भी दे रखी है तो पहले लिख लेते हैं क्लोजिंग कैपिटल कितना दे रखा है, इसका दे रखा है 5 लाख और दूसरे का दे रखा है छः लाख। ये मेरे को क्लोजिंग कैपिटल दे रखा है। आगे चलते हैं। After debiting the drawing during the year 150 and 1 lakh respectively, कह रहा है कि उसके अंदर से हमने ये ड्राइंग माइनस कर दिया। मुझे एक बात बताइए, अगर मैं साल के शुरू में, मैं एग्जांपल के तौर पर बोलता हूँ कि अगर मैं साल के शुरू में 10 लाख की कैपिटल लगाता हूँ, ठीक है, और मैंने उसमें से 1 लाख की ड्राइंग निकाल ली, तो साल के लास्ट में मेरी कितने रुपए की कैपिटल बचेगी? 9 लाख रुपए की। तो इसका मतलब क्या है कि इसमें से ड्राइंग माइनस कर रखी है कि नहीं माइनस कर रखी? कर रखी है। यानी इस क्लोजिंग कैपिटल में से, जैसे मैंने क्लोजिंग कैपिटल कब आती है, जब उसमें से ड्राइंग माइनस कर देते हैं, यानी ओपनिंग कैपिटल में से अगर आप ड्राइंग माइनस कर दोगे तो आपको क्लोजिंग कैपिटल मिल जाएगी। तो ये क्लोजिंग कैपिटल कैसी आई है, इसमें से ड्राइंग माइनस कर रखा है। तो मेरे को काम किससे, मेरा काम ओपनिंग कैपिटल से बनेगा। तो मैं क्या करूँगा, इसके अंदर अगर मैंने ड्राइंग माइनस कर रखा है तो मैं ड्राइंग को क्या कर लूँगा, प्लस कर लूँगा। कितना कितना ड्राइंग दे रखा है जरा एक बार देखते हैं। इसका दे रखा है 150 और इसका हमारे को दे रखा है 1 लाख। तो जरा मैं ओपनिंग कैपिटल निकाल लेता हूँ कितनी आ गई ओपनिंग कैपिटल। इसकी आ गई तुम्हारी 6,50,000 और इसकी आ गई तुम्हारी 7 लाख। ये मेरे को ओपनिंग कैपिटल पता चल गई, कोई दिक्कत की बात नहीं। आगे चलते हैं। Net profit for the year ended 31 March 2020, कह रहा है कि क्वेश्चन के अंदर नेट प्रॉफिट दे रखा है 5 लाख का। Interest on capital allowed 10%, IOC 10%। अब एक सवाल और भी है कि भैया ये जो आईओसी दे रखा है 10% वो हम किस तरीके से लगाएंगे? तो सीधी सी बात है 650 और 7 लाख पे लगाना है। लेकिन एक क्वेश्चन यहाँ पर और भी है कि ये जो ड्राइंग करी है भैया, अगर मैंने ये ड्राइंग साल के बीच में करी होगी, जैसे मैंने अक्टूबर में करी होगी, तो इस पर इंटरेस्ट ऑन कैपिटल फिर अलग-अलग तरीके से निकलेगा, क्योंकि आधे 6 महीने मैंने कोई और कैपिटल इस्तेमाल करी, 6 महीने तक मैंने कोई और कैपिटल इस्तेमाल करी। लेकिन इस क्वेश्चन, ये क्वेश्चन साइलेंट है। साइलेंट का मतलब इसमें ये नहीं बता रहा कि ड्राइंग हमने कब करी, तो मैं मान के चलूँगा कि ड्राइंग मैंने साल के लास्ट में करी। अगर मैं साल के लास्ट में ड्राइंग करूँगा तो इसका मतलब क्या है कि जो मैंने ड्राइंग, जो मैंने कैपिटल शुरू में लगाई थी वही कैपिटल साल के लास्ट तक चली और मैंने लास्ट में जाके ड्राइंग कर ली, जिसकी वजह से कैपिटल रिड्यूस हो गई। तो मैं, मेरे को क्या करना है, अगर क्वेश्चन साइलेंट है, अगर मेरा क्वेश्चन साइलेंट है तो मैं आईओसी सीधा ओपनिंग कैपिटल पे पूरे साल की लगा दूंगा। ठीक है बच्चों, अगर उसने ड्राइंग बीच में की होती तो मुझे लिख कर देता क्वेश्चन में, फिर मैं उसके अकॉर्डिंग इंटरेस्ट ऑन कैपिटल निकालता। आइए फिर क्वेश्चन में और क्या कहता है, pass the journal entry interest on capital. कह रहा है इस बार इंटरेस्ट ऑन कैपिटल की जर्नल एंट्री भी पास करके दिखाओ। नई चीज आ गई जर्नल एंट्री। तो इंटरेस्ट ऑन कैपिटल की क्या, मैं सबकी जर्नल एंट्री करनी आपको भी सिखा दूंगा। And prepare profit and loss appropriation account, और कह रहा है कि Appropriation account भी बना के दिखाइए। पहले Appropriation account बनाते हैं, फिर देन उसकी जर्नल एंट्री, मैं सबकी जर्नल एंट्री करनी आपको सिखा दूंगा। हमारे क्वेश्चन में जितनी चीज़ आती है सबकी जर्नल एंट्री करना मैं आपको सिखा दूंगा। ठीक है बच्चों, आइए क्वेश्चन स्टार्ट करते हैं। ये लो बच्चों, मैंने आपके लिए फॉर्मेट बना दिया। आइए क्वेश्चन को जल्दी से हम स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले बाय नेट प्रॉफिट कितना नेट प्रॉफिट है चेक करते हैं। सबसे पहले नेट प्रॉफिट है पाँच लाख। डेबिट साइड में देखते हैं सबसे पहले इंटरेस्ट ऑन कैपिटल, क्योंकि निकालना है, रेट भी दे रखा है ten percent, to interest on capital किस किस की, आशीष और दूसरा कौन था, आकाश। कैपिटल वर्ड भी लगा देते हैं, Ashish capital, Akash capital. Closing capital नहीं पे नहीं लगाना, ओपनिंग कैपिटल पे इंटरेस्ट लगता है। तो six lakh fifty thousand into में टेन परसेंट, ये आ गया आपका सिक्सटी फाइव थाउजेंड। और सेवन लाख इंटू में रेट है टेन परसेंट, सेवेंटी थाउजेंड। क्वेश्चन के अंदर कोई सैलरी नहीं, क्वेश्चन के अंदर कोई कमीशन नहीं, क्वेश्चन के अंदर कोई रिजर्व नहीं। आइए जल्दी से हम क्वेश्चन के अंदर नेट डिविजिबल प्रॉफिट निकाल लेते हैं। To net divisible profit check करते हैं, five lakh minus sixty five thousand minus seventy thousand, ठीक है, ये आ जाएगा हमारा three lakh sixty five thousand, three lakh sixty five thousand. बांट देते हैं इसमें Ashish capital, Akash capital, three sixty five into agreed ratio check कर लेते हैं, थ्री रेशो टू, तो थ्री बाई फाइव, और इसका भी थ्री सिक्सटी फाइव इंटू में टू बाई फाइव। तो एक बार निकाल लेते हैं कैलकुलेशन करके ये कितना कितना आ रहा है, दो लाख उन्नीस हज़ार और दूसरे का आ रहा है एक लाख छियालीस हज़ार। टोटल भी लिख देते हैं, पाँच लाख बड़ा टोटल था। चलो बच्चों, अब इसी क्वेश्चन की हम जर्नल एंट्री आपको करके सिखाते हैं कि जर्नल एंट्री क्वेश्चन की कैसे की जाती है। ये लो बच्चों, मैंने जर्नल एंट्री का फॉर्मेट बना दिया आपके लिए। चलिए जल्दी से जर्नल एंट्री सीखते हैं कि अगर P and L appropriation account में जो आइटम्स हैं उनकी जर्नल एंट्री करनी पड़ी तो कि, किस तरीके से करते हैं। बहुत आसान है। हालांकि इसने मुझे क्वेश्चन में बोला है कि इंटरेस्ट ऑन कैपिटल जो है उसकी जर्नल एंट्री क्वेश्चन में करके दिखाइए। तो सीधी सी बात है, कुछ नहीं करना। सबसे पहले ये देखो कि जो P and L appropriation account है उसमें इंटरेस्ट ऑन कैपिटल किस साइड में वेरी करता है, डेबिट साइड में वेरी कर रहा है कि नहीं कर रहा। तो हम क्या करेंगे, सबसे पहले लिखेंगे P and L Appropriation account debit. और ये किस अकाउंट में ट्रांसफ़र हो रहे हैं चेक करें, कैपिटल अकाउंट में ट्रांसफ़र हो रहे हैं, तो उसको हमें क्रेडिट करना है। To Ashish capital to Akash capital. कितना कितना है एक बार निकाल लेते हैं। एक का था सिक्सटी फाइव थाउजेंड और दूसरे का था सेवेंटी थाउजेंड। जो भी होगा इसका हम टोटल करके यहाँ पर लिख देंगे, ठीक है। इन दोनों का टोटल करके आप यहाँ पर लिख देंगे। ये होगी जर्नल एंट्री। इसी तरीके से अगर मुझे इसकी जर्नल एंट्री करनी है, नेट प्रॉफिट की भी जर्नल एंट्री करनी है, तो ये किस साइड कैसे करूँगा मैं, चेक करूँ। नेट प्रॉफिट की journal entry, net profit P and L appropriation account में, पी एंड एल एप्रोप्रिएशन में किस साइड में लिखी हुई है, क्रेडिट साइड में, तो लिखूंगा to P and L appropriation account, ठीक है। और ये जो नेट प्रॉफिट है ये कहाँ से आया आप बता सकते हो? ये आता है net profit P and L account से। Net profit P and L appropriation में पी एंड एल अकाउंट से आता है, तो हम पी एंड एल अकाउंट को क्या कर देंगे, debit, P and L account debit. कितने रुपए, फाइव लाख। हो गया खत्म। नरेशन भी इसकी हम सिंपल लिख सकते हैं। इसी तरीके से हम अगर मान लो यहाँ पर सैलरी होती तो किस तरह लिखते, अगर मान लो यहाँ पर सैलरी मिल रही होती, आशीष को सैलरी मिल रही होती, तो मैं क्या लिखता, पी एंड एल एप्रोप्रिएशन में सैलरी क्या होती है, डेबिट, तो लिखता P and L appropriation account debit, P and L appropriation account debit to Ashish capital. अगर मान के चलो आज आकाश को कमीशन मिल रहा होता तो मैं इसकी जर्नल एंट्री क्या पास करता, P and L appropriation account में कमीशन किस साइड आता है, डेबिट साइड, तो यहाँ पे लिखूंगा P and L appropriation account debit, ठीक है, to Ashish to Akash capital account. बात समझ में आ गई कि नहीं आ गई? तो इस तरीके से हम जर्नल एंट्री भी कर सकते हैं। तो आज बच्चों मैंने आपको P and L appropriation account के कई सारे अलग-अलग वैरायटी के क्वेश्चन करवाए। नेक्स्ट क्लास में मैं आपको P and L appropriation account से कैपिटल अकाउंट बनाना सिखाऊंगा, जो कि हमारी बहुत ही इंपॉर्टेंट क्लास होगी इस चैप्टर के लिए। ठीक है बच्चों, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, जिसमें हम P and L, P and L appropriation account के साथ कैपिटल अकाउंट भी बनाना।